COVID-19 की इस ग्लोबल पैंडमिक में हम पेट पेरेंट्स काफ़ी ज़्यादा कंसर्न हैं अपनी पेट हेल्थ को लेके, और कहीं ना कहीं हम बहुत डर भी रहे हैं कि क्या ये जो COVID-19 है ये क्या हमारे पेट से हमको भी होता है या हमसे इनको होता है। तो ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है और इसके लिए अभी तक आपको ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं होगी, इसलिए मैंने सोचा कि आपको एक छोटा सा इसमें लाइमलाइट या थोड़ा सा एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाऊं जिससे आपको ये पता चले कि हम क्या करें, हमारा क्या एक्शन होना चाहिए। वेलकम फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel dog and vet में। मैं Dr.SKMishra। अगर अभी भी आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को हिट जरूर करें जिससे आपको फ्यूचर नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। अभी तक इंडिया में ऐसी कोई रिपोर्ट नहीं आ, मतलब पब्लिश हुई है जो ये कह सके कि आ, pets में जो है कोरोना के सिम्टम्स आते हैं या कोरोना या covid 19 pets में होता है या कंपेनियन एनिमल्स एनिमल्स में होता है। बट अगर हम बात करें ग्लोबल ग्लोबली अगर हम बात करें, जैसे अगर हम इंटरनेशनल रिप्यूटेड ऑर्गेनाइजेशन है, जैसे कि वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन है एनिमल हेल्थ का Oie, और इसके अलावा वसावा है world small animal veterinary association, इसके साथ साथ नॉर्थ अमेरिकन वेटनरी एसोसिएशन है, और उसके साथ साथ centre for disease control America में जो ऑर्गेनाइजेशन है, इनकी अगर रिपोर्ट्स आप देखो इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे, तो आपको काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। और ये कहते हैं कि जो ट्रांसमिशन है वो ह्यूमन टू एनिमल एग्जिस्ट करता है। मतलब कहने का ये है कि COVID-19 ह्यूमन में तो है ही, बट अगर कोई भी ह्यूमन पेशेंट जिनके घर में पेट हैं उसके साथ अगर क्लोजली इंटरेक्ट करता है, रहता है साथ में, तो क्वाइट पॉसिबिलिटीज़ हैं कि COVID-19 के सिम्टम उनके pets को भी हों। ये 100% क्लियर हो चुका है, काफ़ी न्यूज़ हैं। और अगर आपको मैं इंफॉर्मेशन दूं कि कितने केसेस कंफर्म पाए गए हैं डॉग्स में, कैट में और वाइल्ड एनिमल्स में, जैसे कि टाइगर हो गया, मिंक हो गया और पेंगोलिन हो गया, इस तरह के एनिमल्स में COVID-19 पॉजिटिव पाया गया है और ये कंफर्म हो चुका है, राइट। क्या ये बहुत ज़्यादा जानलेवा है कंपेनियन एनिमल्स में या वाइल्ड एनिमल्स में? तो ये नहीं है। जो भी पाए गए हैं कंफर्म केसेस वो वीक पॉजिटिव हैं। अगर हम बात करें फ्रॉम द फर्स्ट केस, पहला जो केस पाया गया था वो हांगकांग में पाया गया था और जिस dog में पाया गया था वो 17 साल का बूढ़ा न्यूटर्ड पॉमरेनियन था, मेल dog. 17 इयर्स का पॉमरेनियन बहुत बड़ी बात होती है, इतने लंबे समय तक dog सर्वाइव नहीं करते हैं। तो इमेजिन कीजिए कि 17 years female sorry male Pomeranian में covid 19 के वीक पॉजिटिव टेस्ट पाए गए थे। मतलब उसका जो रिजल्ट था एंटीजन टेस्ट का वीक पॉजिटिव था, मतलब बहुत ज़्यादा नहीं था, और उसको क्वारंटाइन किया गया था। बट ये है कि वो कुछ ही दिनों में मर गया। बट ये नहीं क्लियर हो पाया कि वो जो डेथ थी वो क्या covid 19 के कारण हुई थी, क्योंकि ऑलरेडी काफ़ी वीक था और प्लस 17 इयर्स का बहुत ही एजेड dog था। तो वहाँ पे ये क्लियर नहीं हो पाया क्योंकि जो ओनर थे उन्होंने पोस्टमार्टम के लिए अलाउ नहीं किया। सिमिलरली बाद में अमेरिका में के एक जू में, न्यूयॉर्क में जू में जो है tiger को पाया गया था कोविड पॉजिटिव। सो ऐसे अगर हम पिछले साल भर में अगर हम रिपोर्ट्स, अगर आप चाहते हैं कि आपको देखना है कि कितने animals में कोविड पॉजिटिव हुए हैं, covid 19 पॉजिटिव, तो ऑफिशियल वेबसाइट है Oie की, मैं उसकी लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहां से उसका लेटेस्ट अपडेट देख सकते हैं। तो वहां पे पूरा कंप्लीट जो है वो डिटेल उन्होंने भेजा हुआ है कि कितने animals किस किस कंट्री में कितने animals को covid 19 पॉजिटिव पाए गए हैं, राइट। बट सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि covid 19 क्या है, ये बहुत ज़्यादा जानलेवा है animals में, और क्या एनिमल से ह्यूमन में होता है, तो ये आप बिल्कुल दिमाग से हटा दीजिए। अभी तक जो एक्सपेरिमेंटल मॉडल भी किए गए हैं, मतलब कि covid 19 को जो है एक्सपेरिमेंटली जो है animals में अगर जो इन्फेक्ट किया गया है उसमें भी वो काफ़ी लीथल नहीं हुए हैं, और that to वहाँ से भी ट्रांसमिशन ह्यूमन को नहीं हुआ है, और नेचुरल सेटिंग्स में भी क्लोज टू निल है। तो ये चीज़ पक्का है, वेरी क्लियर है कि ह्यूमन टू एनिमल ट्रांसमिशन तो हो रहा है। मतलब कि अगर कोई भी कोरोना पेशेंट है ह्यूमन का, उसको अगर covid 19 पॉजिटिव है और उसके साथ पेट animals हैं, चाहे वो कैट हो चाहे dog हो, एक्स वाई जेड, तो उनमें ट्रांसमिशन के चांसेस हैं। और बट 99 टू 100% ये क्लियर है कि जो रिवर्स ट्रांसमिशन है एनिमल टू ह्यूमन वो नहीं पाया गया है। सो, इसलिए आपको डरने की ज़रूरत नहीं है कि और बहुत पैनिक मत कीजिए कि क्या ये कोरोना जो है वो एनिमल से ह्यूमन में भी हो सकता है। ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ कि बहुत पेट पेरेंट्स काफ़ी ज़्यादा पैनिक हैं कि क्या हम पेट पेट्स को जो है रखें घर में कि ना रखें। तो प्लीज़ ऐसा बिल्कुल मत कीजिए। पेट्स से आपको कभी कोरोना नहीं होगा। आपको क्या करना है as a responsible pet parent कि अगर आप आपके घर में किसी को भी कोरोना पॉजिटिव हुआ है तो आप अपने पेट से कंप्लीटली दूर रहिए, अपने आप को आइसोलेट कीजिए, आप अपने पेट से मिंगल मत होइए। आपको आपके पेट्स का भी ख्याल रखना है, इसलिए आपको अप, अपने आप को पेट से दूर रखना है। जैसे आप जो covid 19 सिस्टम प्रोटोकॉल जो फॉलो करते हैं, जो एडवाइजरी है जो फॉलो किया जाता है, उसी हिसाब से आपको पेट के साथ भी फॉलो करना है। पेट्स से दूरियां आप बना के रखिए जिससे उसको ना हो। हालांकि ये भी बहुत क्लियरली अभी तक जो भी रिपोर्ट्स हैं, सीडीसी की रिपोर्ट देख लें हम, World Health Organization for Animal Health की रिपोर्ट देख लें, वसावा में जो भी गाइडलाइंस जो भी इंफॉर्मेशन दी गई है, वो उसको देख लें तो ये क्लियर है कि जो पेट में जो इन्फेक्शन है वो बहुत ज़्यादा नहीं है। सिम्टम्स में, साइंस में नॉर्मल सिम्टम है, जैसे sneezing करेगा, फीवर होगा, जनरल बॉडी मेलेस होगी, उसके साथ साथ जो है, अ, सांस में लेने में प्रॉब्लम होगी। ऐसे सिम्टम्स जो है वो पाए जाते हैं covid 19 के डॉग्स में, कैट्स में, मतलब companion animals में, बट वो बहुत लीथल नहीं है और अभी तक बहुत ही कम, अ, अभी तो ऐसी कोई रिपोर्ट नहीं आई है जिसमें बताया गया हो कि काफ़ी लीथल है। हालांकि जो अभी, अ, गार्जियन की रिपोर्ट देखें और, अ, अगर हम College of Veterinary Medicine Texas U S की रिपोर्ट को देखें तो वो बताते हैं जो नया भी म्यूटेंट स्ट्रेन है covid 19 का, जो B117 है, जो यूके स्ट्रेन कहते हैं, ये थोड़ा सा लीथल है। ये, अ, कैट में, dog में जो है वो हार्ट की प्रॉब्लम भी कर रहा है। Indian Veterinary Research Institute I V R I में भी काफ़ी एक्सपेरिमेंट में एक्सपेरिमेंटल मॉडल किया जा रहा है कि कैसे हम, अ, अपने, अ, companion animals, wild animals को बचा सकें, कैसे हम वैक्सीन को प्रोड्यूस कर सकें अपने, अ, वाइल्ड animals के लिए और पेट, अ, animals के लिए भी। तो रिसर्च चल रहा है और होपफुली बहुत जल्दी हमें, अ, कुछ अच्छी गुड न्यूज़ मिलेंगी जिसमें हम एक अच्छी वैक्सीन भी डेवलप कर लेंगे अपने वाइल्ड animals के लिए, companion animals के लिए भी, जिससे ये कोरोना इनको ना फैले। अब कुछ लोग पूछेंगे कि सर corona virus की वैक्सीन जो है वो डॉग्स में ऑलरेडी उपलब्ध है, तो क्या ये वैक्सीन प्रोटेक्शन देगी, क्रॉस प्रोटेक्शन देगी इस covid 19 को? देखिए बेसिकली जो corona virus की फैमिली है बहुत बड़ी फैमिली है, इसमें अल्फ़ा फैमिली है, बीटा फैमिली है, डेल्टा फैमिली है। तो जो dog में जो corona virus जो, अ, नॉर्मली बहुत दिनों से पाए जाते हैं, जो enteric form of corona virus होते हैं जिसमें उनको लूज मोशन डायरिया होता है, उसकी वैक्सीन अवेलेबल है, इंडियन मार्केट में भी है, मेरे क्लिनिक पे भी है, इनफैक्ट सभी dog क्लिनिक्स पे है। वो जो है बेसिकली जो enteric form of corona virus है उसको कंट्रोल करता है। वो डिफरेंट फैमिली है और ये जो covid 19 की फैमिली है, बीटा फैमिली से आता है, ये डिफरेंट है। ओके, हालांकि जो फैमिली, जो जीनस है, जो मेन फैमिली है, वो दोनों की सेम है। तो अगर हम, अ, कुछ लोगों की रिपोर्ट्स को माने या कुछ साइंटिस्ट ये भी कहते हैं कि, अ, लिटिल बिट प्रोटेक्शन तो डेफिनेटली मिलेगा because of certain, uh, antigenic similarities. 100% similarities नहीं है बट 5 टू 10% भी सिमिलैरिटीज़ डेफिनेटली हैं और उसके कारण से कुछ क्रॉस प्रोटेक्शन मिल सकता है, but not to be very sure कि ये कितना मिल-, मिलेगा। But it is very important कि एटलीस्ट अल्फा फैमिली का जो corona virus है, क्योंकि जब बीटा फैमिली का corona virus इतनी तेज़ी से म्यूटेट कर रहा है और वो जो है उसकी जो अपनी लिथैलिटी है, इन्फेक्शन रेट है, वो बढ़ा रहा है, तो क्वाइट पॉसिबल है कि जो अल्फा फैमिली का जो, अ, एंट्रिक फॉर्म ऑफ जो corona virus का स्ट्रेन है जो dog and cat में होता है, वो भी म्यूटेट कर सकता है। तो एटलीस्ट उसके म्यूटेशन को रोकने के लिए हमें corona virus जो dog में जो वैक्सीन अवेलेबल है उसको हमें लगातार अपने पेट को लगाना है, जिससे हमारे पेट जो है इस, अ, corona virus से प्रोटेक्टेड रहें और इसमें म्यूटेशन ना हो पाए।
ठीक है, तो that is important. तो फाइनल टेक यही है कि आपको corona virus vaccine जो dog की अवेलेबल है वो आप लगाते रहिए। क्रॉस प्रोटेक्शन के चांसेस मिनिमल हैं, कम हैं, बट कुछ तो हैं, तो उस होप से आप इसको लगवाते रहिए। प्लस जो एंट्री फॉर्म ऑफ जो साइंस है corona virus अल्फा फैमिली का, कम से कम वो नहीं होगा आपके dog को, और इससे जो म्यूटेशन है वो भी हम कहीं ना कहीं से उसको हम प्रोटेक्ट कर सकते हैं, तो एटलीस्ट वो प्रोटेक्शन रहेगा। तो इसलिए इस, इस corona virus vaccine को जरूर लगाते रहिए अपने dog में। ओके, इसके साथ साथ जो है बेसिकली आप अपने आप को प्रोटेक्ट रखिए और अपने पेट को भी प्रोटेक्ट रखिए, बहुत ज़रूरी है। सीडीसी के गाइडलाइंस आप देख सकते हैं, मैंने लिंक दे दिया है। वसावा के गाइडलाइंस मैंने आपको लिंक दे दिया है डिस्क्रिप्शन में, आप उसको पढ़िए और उससे आपको काफ़ी नॉलेज मिलेगा कि कैसे कैसे हम अपने आप को अपने पेट से अपने पेट को बचाएं। ठीक है, ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम आपको ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन दें, कोई फेक इन्फॉर्मेशन ना हो और कोई पैनिक ना क्रिएट हो। ओके, सो प्लीज़ इसको ध्यान में रखिए, अपना ख्याल रखिए, अपने पेट का ख्याल रखिए and please take care.
Pet से संबंधित कोई भी क्वेरीज के लिए आप मुझे डायरेक्टली कॉल कर सकते हैं using call me for app, और उसमें मेरी सर्च आईडी है Dr.SKMishra at the rate C M four. Thank you so much.